Hello everyone, welcome to our channel. आज हम जानेंगे iatf16949 ISO 9001 के DOCUMENTS रिक्वायरमेंट्स, जिसमें हम Quality Management System ISO 9000 2015 और iatf16949 के इंटरनेशनल ऑटोमोटिव टास्क फोर्स के जितने भी सैंक्शन इंटरप्रिटेशंस हैं एज ऑन डेट, वो सारे के सारे इस वीडियो में आपको अपडेटेड बताया जाएगा। साथ ही साथ आपको बताया जाएगा कि क्या-क्या इस दोनों स्टैंडर्ड के DOCUMENTS रिक्वायरमेंट हैं, क्या सेल है स्टैंडर्ड, क्या आपको एम्फेसिस करता है कि आपको करना ही पड़ेगा, और क्या-क्या बीच-बीच में इंटरव्यू क्वेश्चंस होंगे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो आपको हम हिंट करते रहेंगे। साथ ही इसको पूरे के पूरे वीडियो को इजी लैंग्वेज में बताएँगे। इस वीडियो में आप कहीं मिस नहीं कीजिएगा, क्योंकि बीच-बीच में हमने क्वेश्चंस के DOCUMENTS रिक्वायरमेंट और क्वेश्चन रिक्वायरमेंट हमने क्वेश्चंस आइडेंटिफाई कर करके स्लाइड्स में बताए हैं, आप उसको मिस नहीं कर दीजिएगा और लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम जानते हैं कि जो iatf16949 है, वन, अ, 2016 ISO 9001, उसमें जो डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन है वो 63 डॉक्यूमेंटेड इंफॉर्मेशन है। इसका मतलब हो गया कि आपको प्रोसीजर जो है वो 63 प्रोसीजर्स या फिर 63 ऐसे इंस्ट्रक्शन है जिसको बनाने ही बनाने कंपलसरी है। देन है सेल। सेल 419 ऐसे इंस्ट्रक्शन पॉइंट्स हैं जिसमें स्टैंडर्ड आपके ऑर्गेनाइजेशन को रेकमेंड करता है कि आपको 419 ऐसे इंस्ट्रक्शन है जो आपको फॉलो करने ही करने पड़ेंगे। तो साथ ही साथ मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि आज की जो वीडियो है वो ऐसी वीडियो है कि आपके जो स्टैंडर्ड है और आपका कंपनी है, इन दोनों के बीच का कन्वर्सेशन है। मतलब स्टैंडर्ड क्या कह रहा है और कंपनी को क्या करना चाहिए, ये कन्वर्सेशन मैं आपको पूरा का पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूँ। कहीं पे कोई, कोई डाउट हो तो आप हमारे कांटेक्ट कीजिए और, अ, जो भी वीडियोस, अ, इससे रिलेटेड हैं और जो हमारे चैनल पे अवेलेबल है उनको भी देखिए और इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो आप समझ सकते हैं कि जो हमारा सेल है वो हमारे इंस्ट्रक्शंस हैं स्टैंडर्ड की तरफ से कि आपको फॉलो करने चाहिए। और दूसरा है रिटेन। रिटेन मतलब ये हो गया कि जो लास्ट ईयर के जो लास्ट स्टैंडर्ड थे आईएसओ, आईएस, आई, आईएसओ टीएस सेल के बाद रिटेन। रिटेन का मतलब ये है कि हम जो लास्ट हमारा IATF का स्टैंडर्ड था, मतलब कि आईएसओ टीएस का स्टैंडर्ड था, उसके अगेंस्ट में जो हमारे क्वेश्चंस हैं वो हमने रिटेन किए हैं इसमें। अब इस स्टैंडर्ड में आपको जो इस कलर के जो भी, अ, फॉन्ट मिलेंगे, इस कलर के जो भी आपको हाईलाइटेड पॉइंट मिलेंगे, इट मीन्स कि वो IATF क्लॉज और सब क्लॉज है, नोमेनक्लेचर है। देन यदि आपको येलो कलर से आपको हाईलाइटेड मिलेंगे, इसका मतलब यह है कि वो नोट है, रेफरेंस है और स्पेशल पॉइंट हमको इंडिकेट कर रहे हैं तो वो है। आपको यदि इस कलर का कोई, अ, फॉन्ट मिलेगा और हाईलाइटेड मिलेगा, इट मीन्स कि वो आईएसओ 9001 की रिक्वायरमेंट्स हैं।
और यदि आपको ब्लू कलर में सैंक्शन इंटरप्रिटेशन आपको हाईलाइटेड फॉन्ट मिल सकते हैं। तो चलिए हम सबसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कि scope. This international standard specifies requirement for a quality management system when an on organize. अभी देखिए ये कि बोलता है कि ये जो स्टैंडर्ड है ना वो Quality Management System के लिए ही बनाया गया है, उसी के लिए स्पाइस रिक्वायरमेंट्स बताता है। देन है दूसरा, needs to demonstrate its ability to consistently provide product and services that meet customer and applicable statutory and regulatory requirements. अब बोलता है ये कि ये जो स्टैंडर्ड है वो डेमोन्स्ट्रेट करता है किसकी जरूरतें, कस-, किसकी कस्टमर की जरूरतें पूरा करता, अ, जरूरतें बताता है किस रिगार्डिंग, प्रोडक्ट और सर्विसेज के रिगार्डिंग, जो कि कस्टमर की अप्लीकेबल स्टेटरी रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट जो भी है उसको पूरा कर सके। तो तीन चीजें हैं। पहला कि हमें प्रोडक्ट और सर्विसेज की रिक्वायरमेंट को बताता है जो जिससे कि हम अपने कस्टमर की जो रिक्वायरमेंट है उसको मीट कर जाए, और दूसरा स्टेटरी और रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स को भी बताता है। देन दूसरा पॉइंट है aims to enhance customer satisfaction through the effective application of the system. अभी कहता है कि इसके थ्रू, इस स्टैंडर्ड के थ्रू हम अपने कस्टमर, अ, सेटिस्फेक्शन को इन्हांस कर सकते हैं और इसके थ्रू हम इफेक्टिव एप्लीकेशन के द्वारा हम उसको और बढ़ा सकते हैं, including processes for improvement of the system and the assurance of conformity to customer and applicable statutory and regulatory requirements. अभी देखिए प्रोडक्ट और सर्विसेज का कंफर्मेशन तो देगा ही देगा, साथ ही अपने स्टेट्यूटरी और रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए भी हमें बताएगा कि हम किस तरीके से स्टेट्यूटरी और रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर पाएंगे। अब बोलता है क्या कि all the requirements of the international standard are generic and are intended to applicable to any organisation regardless of its type और size and product and services it's provided. ये बोल रहा है कि सारे रिक्वायरमेंट्स जो हैं इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के वो जेनरिक रिक्वायरमेंट हैं, स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट नहीं है, जेनरिक है और किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में ये अप्लीकेबल है बिना उसके साइज, टाइप, प्रोडक्ट और सर्विसेज को सोचे हुए। इट मीन्स ये है कि यदि कोई, अभी सबसे पहले तो है कि iatf16949 जो है वो ऑटोमोटिव सेक्टर, ऑटोमोटिव कंपनी के लिए ही है, लेकिन उसमें से भी ये बता दिया गया है कि जितने भी ऑटोमोटिव कंपनी है सबके लिए स्टैंडर्ड जेनरिक है और इसमें किसी भी प्रोडक्ट, मतलब कोई यदि आपकी फैब्रिक बना रहा है ऑटोमोटिव का, कोई ऑटोमोटिव का लाइट बना रहा है, या कोई ऑटोमोटिव का व्हील बना रहा है, या कोई ऑटोमोटिव का बॉडी बना रहा है। तो ये जो स्टैंडर्ड है वो सारे ऑटोमोटिव सेक्टर पे इम्प्लीमेंट है, चाहे उसका साइज बड़ा हो छोटा हो, प्रोडक्ट कैसा भी हो, सर्विसेज कैसा भी हो। क्लियर है? द नेक्स्ट पॉइंट है, in this international standard the terms product और services only apply to products and services intended for required by a customer. अब मतलब इस स्टैंडर्ड में प्रोडक्ट और सर्विसेज जिस चीज को डिनोट किया गया है, इसका मतलब ये हुआ कि जो कस्टमर प्रोडक्ट और सर्विस कह रहा है वही प्रोडक्ट और सर्विस स्टैंडर्ड भी कहना चाह रहा है। देन है note two, statutory and regulatory requirements can be expressed as legal requirement. जो स्टैंडर्ड ये कहता है कि स्टेटरी एंड रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट जो है उसको आप लीगल रिक्वायरमेंट समझ के आपको चलना है। द नेक्स्ट पॉइंट है scope automotive supplement to ISO 9001। अभी क्या है, 9001 के कुछ पॉइंट यहाँ पे लिखे गए और 9001 और IATF16949 2016 दोनों के मर्ज पॉइंट हम इस स्टैंडर्ड में आपको दिखाने वाले हैं, इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। तो इसमें सबसे पहले क्या बोलता है कि this automotive QMS standard define the quality management system requirement. ये जो स्टैंडर्ड है ये Quality Management system के रिक्वायरमेंट्स को डिफाइन करता है for the design and development product production and when the relevant assembly installation services of automotive related product. अब बोलता है कि ये रिक्वायरमेंट फुलफिल करता है Quality Management system का डिजाइन डेवलपमेंट करने के लिए, प्रोडक्शन करने के लिए, रेलेवेंट असेंबली इंस्टॉलेशन करने के लिए एंड सर्विसेज करने के लिए, ऑटोमोटिव रिलेटेड प्रोडक्ट को बनाने के लिए और including product and embedded software, मतलब कि उससे रिलेटेड सारे सॉफ्टवेयर के लिए भी ये रिक्वायरमेंट जनरेट करता है। देन है this automotive QMS standard is applicable to site of the organization where manufacturing of customer specific production part, service part and necessary parts occur. अभी ये बोलता है कि ये QMS स्टैंडर्ड जो है वो अप्लीकेबल है वैसे साइट्स पे जहां पे customer specified part production part बनता है, मतलब कस्टमर ने जो आपको पार्ट बोला है वो यदि वहां पे बनता है, चाहे वो पार्ट कैसा भी हो, और सर्विस पार्ट मतलब कि ऐसा पार्ट जिस जो आफ्टर मार्केट आपका प्रोडक्ट खराब होने पे आप उसको सर्विस पार्ट लेते हो वो पार्ट बनता है, और एसेसरी पार्ट अकर मतलब कि जो आपके कार में आपके ऑटोमोबाइल में जो एसेसरीज पार्ट लगते हैं वो यदि तीनों चीज कहीं पे किसी प्लांट में बनते हैं तो वो प्लांट जो है QMS स्टैंडर्ड लेने के लिए अप्लीकेबल है। This automotive QMS standard should be applied through the automotive supply chain. ये जो ऑटोमोटिव सप्लाई चेन है उसके थ्रू आउट में सारे पे ये QMS स्टैंडर्ड अप्लाई होगा। देन नेक्स्ट पॉइंट है टू नंबर नॉर्मेटिव रेफरेंस। मतलब कि यदि ये कहना चाहता है स्टैंडर्ड कि मैं यदि किसी टर्म का यूज कर रहा हूं, मैं किसी नाम का यूज कर रहा हूं, तो उसका क्या मतलब है वो ये बताना चाह रहा है। बोलता है the following documents in whole और in part are normatively referenced in the document and are indispensable for its application for dated references. Only the addition uh, cited applies. मतलब ये कह रहा है कि जो DOCUMENTS है या तो पूरा या इन छोटे-छोटे पार्ट में, वो सारे नॉर्मेटिवली रेफरेंस्ड हैं। ये, ये डॉक्यूमेंट में आपको बताया जाएगा कि सारे के सारे छोटे-छोटे जो आपके टर्म्स हैं और नेम हैं उनके बारे में वो क्या चीज होती है। देन नेक्स्ट है कि for undated reference the latest edition of the reference document including any amendment applies ISO 9001 2015 Quality Management System Fundamentals and Vocabulary। यदि आप किसी चीज को रेफरेंस लेना चाहते हैं, यदि आपके पास अपडेटेड रिवीजन नहीं है, लेटेस्ट एडिशन नहीं है, तो आपको ISO 9001, ISO 9000 2015 जो फंडामेंटल वोकेबुलरी रिक्वायरमेंट है उसको आप रेफरेंस कभी भी ले सकते हैं। मतलब ये कहना चाह रहे हैं कि 9001 2015 जो है ये सारे स्टैंडर्ड का मदर है। देन नेक्स्ट हम बढ़ते हैं 2.1 नॉर्मेटिव एंड इंफॉर्मेटिव रेफरेंस के ऊपर। इसमें एनेक्सर ए कहता है, देखिए अभी इस, इस पूरे, अ, स्टैंडर्ड में दो एनेक्सर हैं। एनेक्सर ए है कंट्रोल प्लान, नॉर्मेटिव पार्ट है, ये हमारा लास्ट में हम आपको बताएंगे। देन दूसरा है एनेक्सर बी बिब्लियोग्राफी, ये भी हम आपको लास्ट में बताएंगे। एंड तीसरे नंबर पे हम आते हैं terms and definitions. For the purpose of this document the terms and definition given in ISO 9000 और 2015 अप्लाई। जितने भी टर्म्स एंड डेफिनेशंस हैं वो 9001 और 2015 से रिलेटेड भी हैं और उनमें दिया भी गया है और यहाँ पे बताया भी गया है। देन है कि 3.1 terms and definition for the automotive industry. Automotive industry के लिए क्या टर्म्स एंड डेफिनेशन है वो सारे के सारे इधर आपको बताए जाएंगे स्टैंडर्ड में।
सबसे पहले बात करता है एसेसरी पार्ट के बारे में। Customer specified additional component that are either mechanically or electronically connected to the vehicle or powertrain before or after delivery to the final customer. Example, custom floor mats, truck bed liner, wheel cover, sound system, sunroof, spoiler, supercharger. अभी इसका मतलब ये हुआ कि कस्टमर के जो व्हीकल में है इलेक्ट्रॉनिकली इलेक्ट्रिकली और मैकेनिकली यदि कोई पार्ट ज्वाइंट करते हैं एडिशनली, मतलब व्हीकल में जितना रिक्वायरमेंट था उससे अलग यदि आप कोई एसेसरीज पार्ट ऐड करते हैं तो उसको हम एसेसरीज पार्ट कहेंगे। नेक्स्ट है एडवांस प्रोडक्ट क्वालिटी प्लानिंग। आप सभी लोग जानते हैं एपीक्यूपी का मतलब ये होता है कि एडवांस प्रोडक्ट क्वालिटी प्लानिंग मतलब कि प्रोडक्ट बनाने के लिए एक ऐसा प्लानिंग जो एडवांस वे में हो और प्रोडक्ट के डेवलप करने के सारे स्टेप को एक एक कर कर करके बताता हो और उसी तरीके से किया जाए तो प्रोडक्ट जो है वो हमेशा एडवांस वे में अच्छा क्वालिटी का प्रोडक्ट बनेगा। अभी हम यदि बात करते हैं next after market part. After market part हम वही कहते हैं replacement part not produced or released by an OEM for service part application which may or may not be produced to original equipment specification. After market part ये हुआ कि जो OEM है अपना व्हीकल बेचा और बाद में यदि आपको व्हील कवर लेना है तो मार्केट में यदि आपको आफ्टर मार्केट पार्ट है, मार्केट में यदि आपको व्हील कवर चाहिए तो वो हो सकता है कि वो उसी कंपनी ने बनाया हो जिस कंपनी का आपके व्हीकल में वो लगा हुआ है। हो सकता है कि वो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर ने नहीं बनाया हो और किसी सप्लायर ने बनाया हो और कुछ कोई अनअप्रूव्ड सप्लायर ने भी बनाया हो, वो सारे पार्ट आफ्टर मार्केट पार्ट कहलाएंगे। Authorization, documented permission for the person specified right and responsibility related to given denying permission. Authorization का मतलब ये हुआ कि ऐसा आदमी जिसको परमिशन है डॉक्यूमेंट को रिव्यू करने के लिए, डॉक्यूमेंट को अमेंड करने के लिए, डॉक्यूमेंट को रेगुलेट करने के लिए, डॉक्यूमेंट को अप्लीकेबल करने के लिए, उसको हम ऑथराइजेशन कहेंगे। देन नेक्स्ट पार्ट है हमारा चैलेंज मास्टर पार्ट। अभी कहेंगे चैलेंज पार्ट का मतलब हम कह, कह सकते हैं कि ऐसा पार्ट जो रेफरेंस पार्ट है जिसके थ्रू हम अपने पार्ट जो बना रहे हैं उसको रेफरेंस लेते हैं कि ये पार्ट ओके है या एनजी है, और उसको हम लिमिट सैंपल भी कह सकते हैं, रेफरेंस सैंपल भी कह सकते हैं, मास्टर सैंपल भी कह सकते हैं और गेज भी कह सकते हैं जो गो नो गो गेज है। तो इस तरीके से हम चैलेंज और मास्टर पार्ट समझ सकते हैं। देन है control plan, documented description of the system and process required for the controlling the manufacturing product. Manufacturing product को आपको डॉक्यूमेंटेड डिस्क्रिप्शन है, मतलब कि एक डॉक्यूमेंट में लिखा गया है कि उस पार्ट में क्या-क्या कंट्रोल होंगे, क्या-क्या स्टेप से वो प्रोडक्शन बनेगा, कैसे कैसे वो बनेगा और उस पर क्या कंट्रोल होंगे और किस तरीके बनाया जाएगा, उसमें हमको कंट्रोल प्लान कहते हैं। देन है कस्टमर रिक्वायरमेंट। कस्टमर रिक्वायरमेंट ये है कि कस्टमर अपने वीक्यूएम वेंडर क्वालिटी मैनुअल या फिर अपने क्वालिटी मैनुअल में जो रिक्वायरमेंट लिख करके दिया है वो कस्टमर रिक्वायरमेंट है। साथ ही साथ यदि वो स्पेक मीटिंग में कोई अदर मीटिंग में अलग रिक्वायरमेंट देता है तो उसको कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट कहेंगे। इसी में एस आईज ऐड हुए हुए हैं, where the auditor organisation is a vehicle manufacturer, vehicle manufacturing subsidiaries, venture with the vehicle manufacturer related customer is specified by the vehicle manufacturer, their subsidiaries और जॉइंट वेंचर। कस्टमर रिक्वायरमेंट जो है ये सारी की सारी अप्लीकेबल हो जाएंगी ज्वाइंट वेंचर के ऊपर भी, सब्सिडरीज के ऊपर भी और अपने वेंडर्स के ऊपर भी। देन नेक्स्ट है कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट सीएसआर। आप सभी लोग जानते हैं, आप सभी लोग जानते हैं कि कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट जो इंटरप्रिटेशंस हैं, सप्लीमेंटल रिक्वायरमेंट्स हैं किसके, कस्टमर के, जो आप उसके क्वालिटी मैनुअल के अलावा हैं, उसको कस्टमर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट कहेंगे। देन है design for assembly DFA, process by which product are designed with ease of assembly considerations. Example, if a product contains fewer parts, will take less time to assemble, thereby reducing assembly cost. ये डिजाइन फॉर असेंबली मतलब कि ऐसा डिजाइन जो असेंबली के लिए इजीबल हो। देन है डिजाइन फॉर मैन्युफैक्चरिंग, तो ये हमारा प्रोसेस, ऐसा प्रोडक्ट डिजाइन करेंगे जो मैन्युफैक्चरिंग करने में अच्छा हो। Design for manufacturing and assembly मतलब ऐसा डिजाइन करेंगे जो मैन्युफैक्चरिंग और असेंबली दोनों करने में आसानी हो। उन दोनों को ध्यान में रख कर करके यदि हम डिजाइन करेंगे तो उसको हम डी एफ एम ए कहेंगे। देन नेक्स्ट है हमारा डिजाइन फॉर Six Sigma. अब क्या है कि यदि हम अपने प्रोडक्ट को, प्रोसेस को और अपने मेथोलॉजी को इस तरीके से डिजाइन करेंगे कि उसमें कोई भी हमारा लॉस नहीं हो और हमारा, अ, जो, म, प्रोसेस है वो बिल्कुल एक्यूरेट हो और क्वालिटी प्रोडक्ट बने, स्पेसिफिकेशन को मीट करे, यही हमारा, अ, लीन Six Sigma, हमारा Six Sigma होगा, डिजाइन फॉर Six Sigma.
देन है हमारा कि note this responsibility include testing, verification of design performing with the customer specification specified application. Customer specified application के थ्रू हम इसको वेरिफिकेशन करेंगे। जैसे कि कोई एसपीसी करने के लिए बोलता है तो एसपीसी करने के लिए हमारे पास क्या सॉफ्टवेयर दे देता है, उससे एसपीसी करना है। या हमारे हमें क्या हमें क्या बोल रहा है, हमें ये बोल रहा है एम्बेडेड सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट है। Embedded software is a specialized program stored in an automotive component, typically computer, chip or other non-violated volatile memory storage, specified by the customer or as part of the system design to control its function. To be relevant this scope iatf16949 certification, the part that is controlled by embedded software must be developed for an automotive applications. Example, passenger car, light commercial vehicles, heavy software must be developed as automotive application, trucks, buses, motorcycle. See rule for achieving and maintaining IATF recognition, 5th edition, sections 1.0 eligibility for certification to iatf16949 for what eligible for the automotive. अब ये कहना चाह रहा है कि जिस एम्बेडेड सॉफ्टवेयर के थ्रू हमने अपने प्रोडक्ट को बनाने की कोशिश की, जिसको हमने प्रोडक्ट के लिए यूज किया, वो सारे के सारे सॉफ्टवेयर जो हैं वो भी IATF के जद में आए। देन नेक्स्ट बोलता है कि software to control any aspects of the manufacturing processes, example machine to manufacture component और material, it not included in the definition of embedded software. Then next हम देखते हैं कि एरर प्रूफिंग। एरर प्रूफिंग आप लोगों को पता है कि पोका योका को हम एरर प्रूफिंग कहेंगे। और इसमें क्या है कि गलती से भी गलती मैन्युफैक्चरिंग डिजाइन में हम ऐसा कुछ करेंगे या डेवलपमेंट या हम मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे ऐसा कुछ हमने लगाया है कंट्रोल जो कि जिससे कि गलती ना बने, उसको हम एरर प्रूफिंग कहेंगे। देन एस्केलेशन प्रोसेस, मतलब कि यह प्रोसेस यूज टू हाईलाइट और flag certain issues within the organization so that the appropriate personnel can respond to this situation and monitor the resolutions. मतलब ये बोलता है कि एस्केलेशन पॉलिसी ये मतलब है कि हम किसी भी इशू को कैसे एस्केलेट करें, कैसे डाउन टू स्ट्रीम तक पहुंचाएं, कैसे सारे लोगों तक पहुंचाएं, उस चीजों का एस्केलेशन प्रोसेस कह रहा है। फॉल्ट ट्री एनालिसिस एफटीए और फॉल्ट ट्री डिडक्टिव फेल्योर एनालिसिस, मतलब कि जो आपका कोई भी प्लांट में डिफेक्ट आया, फेल्योर आया, उसको हम डिडक्टिव एनालिसिस कर रहे हैं, उसके बीच में सिस्टमेटिक कनेक्शन देख रहे हैं, चेक कर रहे हैं और रूट कॉज तक पहुंच रहे हैं, उसको हम फॉल्ट ट्री एनालिसिस के थ्रू ये बताया गया है। देन नेक्स्ट हम देखते हैं।
लेबोरेटरी फैसिलिटी फॉर इंस्पेक्शन, ऐसा लेबोरेटरी को क्या कहते हैं, एक फैसिलिटी जहां इंस्पेक्शन कर सकते हैं, टेस्ट कर सकते हैं, कैलिब्रेशन कर सकते हैं। May include but is not limited to the following, chemical भी टेस्ट कर सकते हैं, metallurgical, dimensional, physical, electrical, reliability testing, laboratory scope, control document contents. ये लेबोरेटरी स्कोप के कंटेंट में देखा जाएगा, ये सारी चीजें वहां पे हो सकती हैं या नहीं हो सकते हैं। Specific test, evaluation and calibration data laboratory is qualified to perform a list of equipment that our laboratory uh, uses to perform the above and list of method and standard to which the laboratory perform and the above. Laboratory की जो ये चीजें हैं कि कौन-कौन सा कैलिब्रेशन कर सकता है वो, और क्या लिस्ट ऑफ इक्विपमेंट है और क्या लिस्ट ऑफ मेथड है। मैन्युफैक्चरिंग किसको कहते हैं कि process of making a fabric production material, production part, service part, assemblies, heat treating, welding, painting, plating and other finishing services. अभी मैं आपको ये बता दूं कि जो मैं ये आपको नॉर्मेटिव रेफरेंस बता रहा हूं और आप सभी जो भी इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं वो नॉर्मेटिव रेफरेंस को एक बार पढ़ के जाएं। क्यों? क्योंकि आपके इंटरव्यू में ये नॉर्मेटिव रेफरेंस पूछा जा सकता है कि आप लेबोरेटरी के बारे में बताइए, मैन्युफैक्चरिंग के बारे में बताइए, एम्बेडेड सॉफ्टवेयर के बारे में बताइए, और क्या न्यू पॉइंट ऐड हुए हैं, क्या सेक्शन इंटरप्रिटेशन ऐड हुए हैं, ये सारी चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं, बताइए, आपको बताना पड़ेगा। The next, the next, the next point है manufacturing feasibility and analysis and evaluation of the purpose project to determine if it is technically feasible to manufacture the product to meet the customer requirement. Customer की रिक्वायरमेंट को मीट करने के लिए जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट है वो हमारे यहाँ अप्लीकेबल है कि नहीं अप्लीकेबल है, जिसमें हम जो चेक करेंगे कि हमारे फैसिलिटी में क्या-क्या सही है, तो रिसोर्स हम प्रोवाइड कर सकते हैं कि नहीं, फैसिलिटीज प्रोवाइड कर सकते हैं कि नहीं, टूलिंग प्रोवाइड कर सकते हैं कि नहीं, कैपेसिटी प्रोवाइड कर सकते हैं कि नहीं, सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कर सकते हैं कि नहीं, ये सारी चीजें जो हैं वो हमें सारी चीजें देखनी पड़ेगी कि भाई हम पर्सनल प्रोवाइड कर सकते हैं कि नहीं, उस रिक्वायर्ड स्किल को मीट कर सकते हैं कि नहीं, और सारे सपोर्ट फंक्शन देख सकते हैं कि नहीं देख सकते हैं, तो उसको हम मैन्युफैक्चरिंग फिजिबिलिटी कहते हैं। देन है मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज। मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज वो है companies that test, manufacture, distribute and provide the repair services for component and assemble. ये मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज है, मतलब कि तो सामान बनाने से के लिए जो सर्विस है। देन है मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच।
मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच ये बोल रहा है method to capture input from all interested parties who may influence how a process is administrated by a team whose member include personnel from the organization and any include customer and the supplier representative. Team members may be internal or external to the organization. Either existing member and a HOC team may be used to circumstances warrant, uh, warrant input to the team may include both organization and customer input. Interested parties को इंटरेस्टेड पार्टीज को कैप्चर करने के लिए बोल रहा है, इंटरेस्टेड पार्टीज को। देन नेक्स्ट है हमारा no trouble found NTF. No trouble found मतलब कि designation apply to a part replace during the service event when analyse by the vehicle और part manufacturer meets all requirement, good part और नो फॉल्ट फाउंड, ये गुड पार्ट हो गया। और trouble not found, no good fault found और ट्रबल नॉट फाउंड, ये हमारे गुड पार्ट हो गए। आउटसोर्स प्रोसेस, ऐसा portion of organisation function, organisation के फंक्शन का एक ऐसा पोर्शन जो कि आउटसोर्स मतलब एक्सटर्नली ऑर्गेनाइजेशन, कोई दूसरा ऑर्गेनाइजेशन हमें वो काम को करके देता है, उसको हम आउटसोर्स प्रोसेस कहते हैं। देन है पीरियोडिक हॉलिंग। पीरियोडिक हॉलिंग वो कहते हैं कि मेंटेनेंस की मेथोडोलॉजी है जो prevent major unplanned breakdown, unplanned breakdown को नहीं आने देता है, उसको पीरियोडिक हॉलिंग कहते हैं। मतलब कि, कि कुछ ऐसा समय जिसमें हम फिक्स समय करते हैं और उस समय हम क्या करते हैं, मशीन को पूरा खोल देते हैं और उसको रीअसेंबल करते हैं। पूरा खोल के रीअसेंबल करने के दौरान में कुछ पार्ट को हम रिप्लेस करते हैं, कुछ पार्ट डैमेज होते हैं, कुछ पार्ट को हम नया लगा देते हैं, कुछ पार्ट को रिवर्क करके हम लगाते हैं, तो उसको हम पीरियोडिक ओवरहॉलिंग कहते हैं। प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस, प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस ये है कि प्लांट रनिंग है, मशीन रनिंग है, उस समय में हम एक अपना डिडक्टिव अप्रोच लगा कर करके प्लांट के इक्विपमेंट को, कंडीशन को वेरीफाई करेंगे, उसके एजिंग को जानेंगे और ये कितना दिन चल सकता है इसको प्रिडिक्ट करेंगे, उसके कैलकुलेशन करेंगे और उसकी टूल चेंजिंग की एक फ्रीक्वेंसी बनाएँगे, एनालाइज करेंगे, उसको हम प्रिडिक्टिव मेंटेनेंस कहते हैं। देन नेक्स्ट है हमारा प्रीमियम फ्राइट। प्रीमियम फ्राइट ये है कि जो आपका प्लांट ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट है उसके अलग यदि आपने एडिशनली कुछ डिलीवरी करने के लिए और अपने प्रोडक्ट को मंगाने के लिए, रॉ में आरएम मंगाने के लिए या आप डिस्पैच करने के लिए यूज करते हैं, उसको प्रीमियम फ्राइट कहते हैं। नोट में लिखा हुआ है this can be cause by method, quantity, under.
अनशेड्यूल्ड और लेट डिलीवरीज, इस कारण से ये हमारा प्रीमियम फ्राइट बढ़ता है। देन है प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, एक प्लान्ड एक्टिविटी है, रेगुलर इंटरवल पे हमें कुछ सर्टेन चेक पॉइंट हैं जो मशीन के चेक करने ही करने हैं, उसको हम प्रिवेंटिव मेंटेनेंस कहते हैं, जिससे कि हमें डिफेक्ट कम से कम बने। देन है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट क्या है? Applies to any intended output result from the product realization process. Product बनाने का जो प्रोसेस है, इनपुट के साथ हम कुछ वर्क करते हैं और हमें कुछ आउटपुट मिलता है, output is a called product. Then है product safety, standard related to design and manufacturing products to ensure they do not represent harm और हजार्ड टू कस्टमर। मतलब कि प्रोडक्ट का डिजाइन जब हम करेंगे उस समय हम ये इंश्योर करेंगे कि जो प्रोडक्ट है वो किसी भी तरीके से उसका डिजाइन जो है और उसकी जो शेप है वो किसी तरीके से भी अपने कस्टमर को, इंटेंडेंट जो कस्टमर है उसको कोई हार्म नहीं पहुंचाएगा और प्रोडक्ट में कोई हजार्डस मटेरियल नहीं होंगे जिससे कि आपके कस्टमर को, इंटेंडेंट यूजर को कोई हार्म पहुंचे, वो हमको प्रोडक्ट सेफ्टी कहते हैं। देन नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि प्रोडक्ट प्रोडक्शन शटडाउन एक कंडीशंस है वेयर जब कुछ समय अंतराल पे सारी मशीनों को आइडल कर दिया जाता है, पूरा प्रोडक्शन रोक दी जाती है और उस समय में सिर्फ मेंटेनेंस एक्टिविटी की जाती है, उसको हम प्रोडक्शन शटडाउन कह सकते हैं। देन है रिएक्शन प्लान, एक्शन और series of step prescribed in a control plan in the event abnormal और non conforming events are detected. जब भी हमें एबनॉर्मल कंडीशन आता है और नॉन कंफर्मिटी प्रोडक्ट जनरेट होता है तो उसके अगेंस्ट में जो हमें काम करना है वो यदि हम कहीं लिख करके पहले से रखते हैं उसको हम रिएक्शन प्लान कहते हैं। देन देखते हैं हम रिमोट लोकेशन। रिमोट लोकेशन क्या है? Location that support manufacturing sites and which non production process occur. ऐसा है कि ऐसा लोकेशन जो प्रोडक्शन साइट को सपोर्ट करता है और लेकिन वहां प्रोडक्शन फाइनल नहीं होता, उसको हम रिमोट लोकेशन कहते हैं, जहां से सर्विस प्रोवाइड की जाती है, जहां से हमें कुछ प्रोडक्ट प्रोवाइड किया जाता है। देन है service part, replacement part manufactured to OEM specification that are procured or released by the OEM for service part application including remanufacturing parts. अभी ये कह सकते हैं सर्विस पार्ट, जब आप अपने व्हीकल, अपने मोटरसाइकिल को सर्विस कराने के लिए जाते हैं, वहां पे कोई पार्ट चेंज करनी है, रिपेयर करना है, तो वो सेम मैन्युफैक्चरिंग पार्ट जो हमारे ओईएम प्रेस्क्राइब करती है, या तो ओईएम मैन्युफैक्चर करती है या ओईएम के सप्लायर मैन्युफैक्चर करते हैं, वो सेम पार्ट जो अदर मैन्युफैक्चरिंग किसी कंपनी से नहीं बनाए जाते हैं वही यदि लगाया जाए तो उसको हम सर्विस पार्ट कहते हैं। देन नेक्स्ट है हमारा site, location at which value added manufacturing process occur is called site. Then उसके बाद है special special characteristics, classification of a product, characteristics और compliance with regulations, fit function, product manufacturing process parameter that can affect safety, performance requirement और सब्सिक्वेंट प्रोसेसेस, ये कॉल्ड स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स जो कि हमें टेक रिव्यू में कस्टमर हमें बताते हैं। देन स्पेशल स्टेटस, किसी भी non notification of a customer identified classification assigned to an organization where one or more customer requirement are not being satisfied due to an significant quality delivery issue. A special status मतलब कि ये जो पॉइंट है ये क्लोज नहीं हुआ है, ये पॉइंट पेंडिंग है, ये पॉइंट इनकमिंग, इन, इनगोइंग है, ऑनगोइंग है और, uh, कंटिन्यूअस है। Then support function, remote location को सपोर्ट फंक्शन कह सकते हैं, और production activity conducted on site and remote location that supports one or more one or more manufacturing sites of them organization. एक सपोर्ट फंक्शन होता है जहां से एक से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग साइट्स को सपोर्ट किया जाता हो, उसको हम सपोर्ट फंक्शन कह सकते हैं। ठीक उसी तरीके से हम देखेंगे total productive maintenance, a system of maintaining and improving the integrity of the production and quality system throughout the machine, equipment, process and employee that are value added to the organization. तो प्रोडक्टिव मेंटेनेंस ये है कि ऐसा मेंटेनेंस जो इक्विपमेंट, मशीन और प्रोसेस और एम्प्लॉय सारी चीजों के काम करने के तौर तरीकों पे इम्पैक्ट डालता है और जिससे कि हमारा ओवरऑल प्लांट की प्रोडक्टिविटी इंप्रूव होती है, उसको हम टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस कहते हैं। And trade off curve, tool to understand, communicate the relationship of various design characteristics product to each other and a product performance on one characteristics is map and y axis and other axis is x axis. Then curve is plotted to illustrate, uh, product performance relative to the two characteristics. यदि दो characteristics के बीच में हम प्रोडक्ट की परफॉर्मेंस चेक करना चाहें तो उसको ट्रेड ऑफ कर्व कहेंगे। Trade off process, methodology of developing and using trade off curve of product and their performance characteristics to establish the customer, technical, economical relationship between desired alternative to trade-off process.